आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ इंग्लिश का the man who knew too much. ये chapter class ninth S A two course A के सिलेबस में है। चलिए शुरू करते हैं। ये जो स्टोरी है, ये एक सोल्जर है जो कि ट्रेनिंग ले रहा है, आर्मी में ट्रेनिंग ले रहा है, उसकी कहानी है। उसका नाम है प्राइवेट क्वेल्च। क्वेल्च उसका नाम है और प्राइवेट का ये मतलब है कि अभी वो पूरी ट्रेनिंग नहीं ले ली है उसने, अभी भी वो ट्रेनिंग ले रहा है। ट्रेनिंग सक्सेसफुल ख़त्म करने को इस चैप्टर में कमीशन बोला गया है कि वो कमीशन है और जब तक वो ट्रेनिंग ले रहा है उसको बोला है प्राइवेट। तो जो ऑथर है वो कहता है कि मैंने प्राइवेट क्वेल्च से मैं ट्रेनिंग डिपो पे मिला था और मुझे पता चला कि उसको हर कोई प्रोफेसर के नाम से जानता है। उसको प्रोफेसर इसलिए कहा जाता था कि नॉलेजेबल था और वो अपना नॉलेज संभाल के नहीं रखता था। वो अपना नॉलेज जितना दिखा सकता है, जितना शो ऑफ कर सकता है, वो करता था। ऑथर बोलता है कि मैं आपको उसका एक इंसिडेंट बताता हूँ। हम लोग मस्केटरी में ट्रेनिंग कर रहे थे। मस्केटरी क्या होता है? आ, ऐसी जगह, ऐसी ट्रेनिंग जहाँ पे राइफ़ल की ट्रेनिंग दी जाती है। तो मस्केटरी में ट्रेनिंग कर रहे थे, पहला लेसन था हमारा और हमें एक सर्जन थे जो ट्रेनिंग दे रहे थे। उन्होंने कुछ नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर रिबन्स लगाए हुए थे। यहाँ पे रिबन्स का मतलब है कि आपने देखा होगा अलग अलग आर्मी मैन अलग अलग अपने यूनिफॉर्म पे अलग अलग लेबल्स लगाते हैं। सो उसी तरह से इन्होंने नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर रिबन लगाए हुए थे। नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर रिबन का यहाँ पर मतलब है कि उन्होंने नॉर्थ वेस्ट फ्रंट मतलब जो अब पाकिस्तान का हिस्सा है वहाँ पर भी सर्विसेज अपनी दी थी। तो बहुत एक्सपीरियंस थे और वो बता रहे थे कि सर्विस राइफल जो होता है, सर्विस राइफल वो किस तरह से काम करता है। तो उन्होंने कहा कि ये जो मज़ल वेलोसिटी होती है, वो समझा रहे थे, वो वेलोसिटी जिस पे कि बुलेट गन से निकलती है वो 2000 फीट पर सेकंड होती है। सो, बहुत ज़्यादा वेलोसिटी होती है। और उसी वक्त ग्रुप में, स्टूडेंट्स के ग्रुप में से किसी ने आवाज़ लगाई कि दो हज़ार नहीं, दो हज़ार चार सौ चालीस feet, two thousand four hundred forty feet per second. और ये कौन था? ये वही थे प्रोफेसर। और प्रोफेसर का नाम क्या था? प्राइवेट क्वेल्च, क्वेल्च। सो तो सर्जन ने कुछ ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, उन्होंने कहा हाँ तुम सही बोल रहे हो, और अपना लेक्चर कंटिन्यू रखा। जब लेक्चर ख़त्म हो गया तो जो सर्जन थे उन्होंने जो स्टूडेंट्स थे उनसे अलग अलग क्वेश्चंस पूछे। इस होप में कि वो कुछ बच्चों से बदला ले लेंगे, उन बच्चों से जिनको ऐसा लगता है कि कुछ ज़्यादा ही नॉलेज है। और जितने भी क्वेश्चंस थे वो ज़्यादातर एंड में आके प्रोफेस प्राइवेट क्वेल्च के पास ही आ जाते थे, जिन्हें हम प्रोफेसर भी कहते हैं। आ, क्योंकि कहीं ना कहीं सर्जेंट उनसे बदला लेना चाहते थे, क्योंकि वो बीच में टोक रहे थे। सो, जितने भी सवाल पूछे सर्जन ने, उन सब का आंसर प्राइवेट क्वेल्च ने दे दिया। चाहे वो टेक्निकल डेफिनेशन हो, राइफल के पार्ट हो, कैसे उसको यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें प्रोफेसर को याद थी। सर्जन ने पूछा, तुम्हें कोई ट्रेनिंग मिली हुई है क्या पहले? तो प्रोफेसर प्रोफेसर की एक बहुत इम्पोर्टेंट लाइन है, वो कहते थे कि जब भी ऐसा कोई उनसे सवाल पूछता था तो हमेशा इसी तरह से आंसर देते थे, it's all a matter of intelligent reading. मतलब अगर आप सिर्फ पढ़ते रहें इंटेलिजेंटली समझकर तो आपको और कुछ नहीं चाहिए। बाकी जो हम लोग जो नरेटर के साइड से जो लोग ट्रेनिंग ले रहे थे, उनको एक बात तो समझ में आ गई कि ये हमसे बहुत आगे है, इसके पास दिमाग है और इसको बहुत जल्दी कमीशन मिल जाएगी। कमीशन का मतलब अभी मैंने बताया था कि इसको बहुत जल्दी इसकी ट्रेनिंग ख़त्म हो जाएगी और ये आर्मी में सोल्जर बन जाएगा। ये जो प्रोफेसर था, इसने अपना एम्बिशन पूरा करने के लिए कि अपनी ट्रेनिंग ख़त्म करके सोल्जर बनने के लिए बहुत मेहनत करी। वो ट्रेनिंग मैनुअल्स जो बुक्स होती थी ट्रेनिंग से रिलेटेड, उनको वो लोगों से लेता था उधारी पे या फिर थोड़ी देर के लिए पढ़ने के लिए दे दो, इस तरह से, और सारी रात बैठ बैठ कर उनको पढ़ता था। और उसके बाद वो क्या करता था, इंस्ट्रक्टर से जो भी उनको पढ़ा रहे हैं उनसे फिर बहुत सारे डाउट पूछता था। और जब मार्चेस होते थे, आपको पता है मार्च पास्ट होता है स्कूल में भी, स्पोर्ट्स डे में वैसे भी, तो उसमें वो थकता नहीं था। उसके अंदर इतनी एनर्जी थी कि वो पढ़ता भी था और बाकी सारी चीज़ों में भी वो बहुत बढ़िया था। जैसे जैसे आगे टाइम बढ़ता गया, उसने अपने जितने भी कोलीग्स थे, जो बाकी लोग ट्रेनिंग ले रहे थे, उनको वो अपना सारा नॉलेज बताता था। जैसे कि अच्छा तुम्हें पता है क्या ऐसे भी होता है। सो, इस तरीके से वो अपना नॉलेज बांटता रहता था, बताता रहता था। पहले तो बच्चों को वो चीज़ अच्छी लगी, बच्चे नहीं जो वहाँ पे सोल्जर्स थे उनको वो चीज़ अच्छी लगी, लेकिन बाद में सारे लोगों को उस चीज़ से डर लगने लगा, क्योंकि अगर आपके पास कोई आए और आपको हमेशा अपने बारे में और अपने नॉलेज से बताता रहे तो थोड़े दिन में आप बोर हो जाओगे या फिर आप परेशान हो जाओगे। तो लोगों ने उसके ऊपर जोक करना शुरू कर दिया। प्रोफेसर को उससे फ़र्क नहीं पड़ा, वो अपना काम करता रहा। अगर कोई भी ट्रेनिंग में सोल्जर कोई भी मिस्टेक करता था तो प्रोफेसर पब्लिकली उन सबके सामने, अरे ऐसे नहीं होता, तुम्हें करना नहीं आता, मैं तुम्हें बताता हूँ, तो उनको वो पब्लिकली करेक्ट करता था, which was not a very good habit. तो हर जगह पे उसका ये तरीका था कि तुम्हें नहीं आता, मैं तुम्हें बताता हूँ कैसे करते हैं, let me show you, या फिर अरे तुम्हें नहीं आता, मैं तुम्हें बताता हूँ, तुम अपनी राइफल ख़राब कर दोगे। तो हर चीज़ में उसका जो ये नॉलेज बांटना था ये बहुत ज़्यादा हो गया था। जितने भी वहाँ पे सोल्जर्स थे वो उन सबको ये लगता था कि ऊपर अगर स्काई में कोई एयरक्राफ्ट जा रहा है तो उसे दो मिनट में उसका मॉडल पहचान लेंगे। एक दिन क्या हुआ, एक ऊपर से प्लेन जा रहा था और प्रोफेसर ने बस उसे दूर से ही देखा और कहा कि अच्छा ये तो नॉर्थ अमेरिकन हार्वर्ड ट्रेनर है, आ, और ये मुझे इसलिए पता चल रहा है क्योंकि इसकी जो इंजन की आवाज़ है वो बहुत ज़्यादा हार्श है, बहुत ज़्यादा ख़राब सी है, और जो आ, जो आगे एयर स्क्रू लगा होता है उसका जो स्पीड है वो भी बहुत ज़्यादा हाई है। तो कुछ इस तरह का प्लेन होता है नॉर्थ अमेरिकन हार्वर्ड ट्रेनर। इसकी इंजन की आवाज़ बड़ी हार्श होती है और जो इसके जो आगे जो पंख होता है वो बहुत फास्ट चलता है। तो प्रोफेसर ने जब ये बात कही तो बाकी लोग अचंभे में रह गए कि इतनी दूर से, इतनी ऊंचाई से उसने दूर से पहचान लिया कि ये कौन सा प्लेन है। फिर एक ऐसी घटना हुई एक समर आफ्टरनून में जिसने प्रोफेसर की लाइफ को ज़िंदगी भर के लिए बदल दिया। हुआ क्या कि एक और ट्रेनर थे कॉर्पोरल टर्नबुल। कॉर्पोरल टर्नबुल बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखेंगे हम। आ, ये हैंड ग्रेनेड पे ट्रेनिंग दे रहे थे। आप सबको पता है हैंड ग्रेनेड क्या होता है। तो प्रोफेसर टर्नबुल उनको ग्रेनेड, हैंड ग्रेनेड के बारे में बता रहे थे। एक तरह सा बम होता है, आपको पता होगा, और इसमें ये लीवर खींच के ये बम फेंक दिया जाता है।
पूरी स्टोरी समझने के लिए आप पार्ट टू इस वीडियो का देख सकते हैं। आपको इस, ये जो वीडियो चल रहा है, इसको क्लिक करना है। इसके अलावा आप हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब करते हैं तो हम फ्यूचर में और बहुत सारा स्टडी मटेरियल लाने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.
आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ इंग्लिश।